हाई फ्रेंट्स दिस इस भाष एंड वेलकम तो एस्टी सलूशन्स तोड़े आम बैक्ट वीडियो वीडियो और इस वट इस दिफ्रेंस बेट्विन कंपेक्शन एंड कंसॉलिडेशन आज का जो मारा टॉपिक है यह स्वाइल मेकनिक से लिया गया है इसमें हम यह क्लेर करे कि कंपेक्शन और कंसॉलिडेशन में बेसिक डिफ्रेंस क्या होता है ठीक है कंपेक्शन कैसे होती है कंसॉलिडेशन कैसे होती है यह सब हम डेटेल में देखेंगे इसमें कि यह सब चीजे होती क्या है चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम देखते हैं कि कंपेक्शन क्य आप कोई भी soil sample होगे, उसमें क्या होगा, तीन चीजों से होती है, एक उसमें solids होते हैं, एक उसमें boids होते हैं, जिनमें या तो air होती है, या water होता है, ठीक है, और उन boids को कम करने के process होगा, हम compaction बोलता है, यानि कि जब आप उस पे mechanical means, यानि कि रोलर या किसी भी medium से आप उस पे load apply करोगे, तो उससे क्या होगा, वो particles जो है, वो compress होगे आपस में, compress होगे, इसका मतलब है कि जो air boids हैं, खतम होगे, उनकी जो space है, वो densely packed होगे, यह होती है compaction, it is achieved through reduction of air boids, यह compaction कैसे होती है, जब आप load apply करोगे, तो जो boids हैं, उनकी space जो है, यानि कि उनका volume जो process है, rapid process का मतलब होता है, यह जल्दी हो जाता है, जैसे आप load apply करोगे, तो आप compaction start हो जाएगी, जदा time लेने वाला नहीं है, इसमें सालों नहीं लगते, कुछ time लगता है, ठीक है, compaction is an artificial process, यानि कि इसमें आप natural means से नहीं हो रहा है, जैसे आपको कोई road बनाना है, तो वह अब आप अच्छी नहीं है, तो वहाँ पे आप road बनाना है, यानि कि आप artificial matter यूज कर रहे हो, नहीं कि कोई natural matter यूज कर रहे हो, और अगर हम बात कर रहे हैं कि सबसे अच्छी compaction कब होगी, तो सबसे अच्छी compaction होती है, जब soil जो है, हमारा एक particular monster content पे हो, जिसको हम बोलत होती है, उसको बोलते हैं, optimum monster content ठीक है, यह हम different test यूज करके हम find out करते हैं कि जैसे आप sample ले लो soil sample और उसमें आप देखो कि उसका proctor test करो कि उस पर आप पता लग जाएगा कि इतने percent water content पे आपका maximum compaction होगा, तो उतना पानी आप उसमें मिलाओगे, ठीक है, fields को compact करोगे, त तो अब हम चलते हैं, consolidation की तरफ, consolidation जो है, वो भी similar compaction है, but compaction है नहीं, ठीक है, देखे, consolidation होता क्या है, consolidation is the process by which soil particles are packed more closely together under the application of statically, consolidation किस case में होती है, पहले मैं आपको clear कर लेता हूँ, जिस soil की permeability अच्छी है, काफे सारे boids हैं, और उसकी permeability काफे अच्छी है, उसकी कर सकते हैं but, जो soil sample है, उसके अगर boids, boids तो हैं, उसमें काफे सारे, जैसे clay soil ले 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 हैं, उसमें boids हैं, but उसकी permeability काफे अच्छी नहीं है, तो जैसे consolidation भी क्या है, एक compaction की तरह ही है, but compaction नहीं है, इसमें static loading की वाज़स है, जैसे आपने क्या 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 है, जैसे आपने क्या क्या जैसे आपके पास clay soil है, ठीक है, उसके आप ऊपर आपने क्या structure बना दिया, जैसे आप पानी इसमें फसा हुआ रहाएगा, उसको आप compaction से तुरहंते निकाल नहीं सकते, बट वो दीरे दीरे उसमें से expel होगा, तो जैसे उसके ऊपर आपने क्या structure बना दिया, एक static loading लग तो अब static loading के बज़ से time दीरे दीरे पानी इसमें से expel out होता जाएगा, ठीक है, तो यह क्या करेगा, यह काफी time लगाएगा, जैसे it is achieved through gradual drainage of water from soil pores, consolidation में जो pores में से पानी है, वो दीरे दीरे निकलेगा, ठीक है, एक दम अचानक नहीं निकलेगा, जैसे हम उसके compaction की बात कर जाते हैं, वैसे नियों होगा इसमें, ठीक है, it is a gradual process, and in some soils, it may take years, इसको सालों भी लग जाते हैं, किस कुछ तरह के मिट्टी में, ठीक है, it is a natural process, यह क्या है natural process है, consolidation आप artificially नहीं कर सकते, इसके लिए आप कुछ इसे structure बना दिया आपने, उसकी starting loading से अपने आप दिरे दिर से खतम होगा, उसमें से पानी अपने आप दिरे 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 हो जाएगा, consolidation is strictly applicable for saturated or nearly saturated clays or soil with low permeability, यानि कि उन soil में होता है यह जिनकी permeability कम होती है, ठीक है, number of pores काफी होते है उसमें, but पानी फर्स जाता है उसमें, और वो इसली निकल नहीं पाता है, ठीक है, यह था compaction and consolidation के बारे में, I hope आपको समझ आ गया होगा, thank you very much for watching this video.